दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोनों दोस्तों आज की इस वीडियो में बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाला आपको। जी हाँ, pfms पर आप लोगों की scholarship show होना स्टार्ट हो गई है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, 2020 की scholarship आपके खातों में आने लगी है और pfms पर वो show होने लगी है। तो किस कैटेगरी की आ रही है, किन छात्रों की आ रही है, किस कोर्स की आ रही है और कितनी आ रही है, सारा लाइव प्रूफ आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए बिल्कुल वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए यूपी स्कॉलरशिप से जुड़ी कोई भी खबर सबसे पहले पाने के लिए। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों pfms पर चेक करने के लिए आपकी scholarship आपके बैंक अकाउंट में कितनी आई है चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और इसके सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है सरकारी जॉब फाइंड, जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है। ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, आप वहाँ से भी इस वेबसाइट पर जा सकते हैं। ठीक है, सबसे ऊपर सरकारी जॉब फाइंड की वेबसाइट आ जाएगी, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा, यहाँ पर आप इसको अलाउ कर दीजिए नोटिफिकेशन को। ठीक है, तो यहाँ पर आपको देखिए दूसरे नंबर पर यहाँ पर आपको नज़र आएगा UP scholarship bank status bank pfms ये। ठीक है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है। तो यहाँ पर आपको ये देखिए ऑप्शन सबसे ऊपर दिया गया है, check scholarship status with bank account number pfms for all student. तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक here पर। जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो इसमें यहाँ पर आपको देखिए फिल कैसे करना है, यहाँ पर सबसे ऊपर बैंक के, तो बैंक के कुछ डिजिट आपको डाल देने हैं। जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा है तो हमने बैंक डाल दिया। यहाँ पर सर्च होके आ जाएगा। उसके बाद आपको वहाँ से सेलेक्ट करना है। अपने से आपको पूरे बैंक का नाम आपको नहीं फिल करना है, अन्यथा वो नो रिकॉर्ड फाउंड दिखा देगा। तो बैंक ऑफ हमने डाल दिया। अब यहाँ पर देखिए सर्च होके आ गया, तो इस पर हमने बैंक ऑफ बड़ौदा सेलेक्ट कर लिया। चलिए अब मैं अकाउंट नंबर यहाँ पर फिल कर देता हूँ। सिक्योरिटी रीजन से मैं अकाउंट नंबर नहीं आपको शो कर सकता, इसलिए वीडियो को पुश कर रहा हूँ। तो चलिए मैंने उस बैंक नंबर अकाउंट नंबर को कॉपी कर लिया है। यहाँ पर मैं करता हूँ पेस्ट, यहाँ पर पेस्ट कर दिया। इसके बाद यहाँ दूसरे पर भी उसको पेस्ट कर दूँगा, यानी दो बार आपको बैंक अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा कोड फिल करना है। क्या था कैप्चा कोड, सी थ्री ई। ठीक है, ऐसे ही आपको भी चेक करना है, जैसे कि मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। ठीक है, C three E three one four. ठीक है, तो और इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे सर्च पर क्लिक कर देना है। तो सर्च पर क्लिक कर दिया हमने। यहाँ पर देखिए, ये देखिए इनकी ये शो हुई है। और देखिए यहाँ पर बैंक नेम देख सकते हैं, bank of Baroda, account number, और इसके बाद बेनिफिशरी जो नेम है सत्येंद्र सिंह है। डेट यानी पर यहाँ पर आप देख सकते हैं 11 फरवरी 2021, यानी आज की डेट में दिखा रहा है। और यहाँ पर एस सी स्टूडेंट्स हैं, यहाँ पर स्कीम नेम में आप देख लीजिए क्वेश्चन मार्क्स बहुत सारे हैं।
तो ये एससी के जो एससी की scholarship आती है उसमें हर साल से ऐसे क्वेश्चन मार्क्स रहते हैं, जो पुराने स्टूडेंट्स हैं वो जानते होंगे। इसके बाद यहाँ पर पर्पज़ दिया गया है, एजेंसी नेम यहाँ पर आप देख सकते हैं और क्रेडिट ट्रांजैक्शन देख सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर देखिए जो इनकी अमाउंट आई है वो छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये आई है, ठीक है। और अंडर प्रोसेसिंग बैंक सीबीएस है, अभी अंडर प्रोसेसिंग है, इनके खाते में क्रेडिट नहीं हुई। जब यहाँ पर सक्सेस हो जाएगा तो इनके अंडर प्रोसेसिंग बैंक सीबीएस की जगह सक्सेस लिख कर आ जाएगा तो इनके बैंक में क्रेडिट हो जाएगी। और जो ये डेट zero one zero one triple zero one करके है, ये सही डेट भी आ जाएगी जिस दिन यहाँ पर सक्सेस लिख कर आ जाएगा और उस दिन उनके बैंक अकाउंट में भी क्रेडिट हो जाएगी। तिरसठ सौ साठ साठ रुपये इनकी scholarship आई है, ये शायद बीएड के स्टूडेंट्स है, ठीक है। तो इन्होंने पूछा भी कि सर हमारी इतनी कम क्यों आई है, तो आपको बता दें कि अभी इनकी ये केवल scholarship की अमाउंट आई है, सेकंड इंस्टॉलमेंट जो फीस वापसी की, फ़ी रिम्बर्समेंट की, वो इंस्टॉल नहीं आई है, केवल scholarship की इंस्टॉलमेंट आई है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको लाइव दिखाया है, बिल्कुल आपके सामने सारा अकाउंट नंबर डालकर सर्च करके। तो जी हाँ, scholarship आने लगी है, लेकिन सिर्फ एससी कैंडिडेट्स की आ रही है। जैसे कि हमने बताया था कि छब्बीस फरवरी तक सभी एससी कैंडिडेट्स की scholarship आ जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।